पूर्व सर्पंच राजपुर उहित के जनम दिन पर पौधर उपन के साथ ग्रीन सायला पाट शे का किया शुभारम सायला उप्खंग मुख्याले पर सायला विकास समिती के तत्वावधान में ग्रीन सायला अभियान पाट 6 का पूर्व सर्पंच व विकास समिती के प्रधान सन्रक्षक एवं ब्रीन सायला अभियान के प्रेरक सुरेश राजपुर उहित के जनम दिन पर पौधर उपन के साथ शुभारंप किया गया कार्यक्रम के तहट पुरानी नर्सरी रोड स्थित रानी भट्यानी मंदिर में पूर्व सर्पंच सुरेश राजपुर उहित के नित्रित्व में सायला विकास समिती के पदाधिकारियों हुआ रामीनों की उपस्थिती में नीन के पौधे लगाकर अभियान का शुभारंप किया साथ ही सुरक्षा के लिए ट्री गार्ड भी लगाए गए इसके बाद सदस्यों ने मंदिर प्रांगन में पौधे लगाए वही अभियान में सारवजनिक स्थानों पर पौधे लगाए जाएंगे पूर्व सर्पंच राजपुर उहित ने वर्तमान में पर्यावरन संतिलन वस्वच वातावरन के लिए पौधर उपन की महती आवश्यक्ता जताते हुए सभी को बारिश के मौसम में एक-एक पौधा लगाकर उसकी नियमित सार संभाल करने की बात कही वही राजपुर उहित का ग्रामीनों ने माला पहना कर वह मूँ निठा कराकर जनमदन की बधाए दी सायला विकास समिती की ओर से पूर्व सरपंच राजपुर उहित के हाथों कार्यकरताओं को एक-एक पौधा भिट किया गया कार्यक्रम ने एक दरजन पौधे ट्रीगाज सहित लगाए गये वही सौ पौधे विभिन प्रजातियों के चायादार प्रतियक्त कार्यकरता को दिया गया जिससे अपने घर या आसपास लगाकर उसको पनपाने का संकल्प दिलाया इस दोरान सायला विकास समिती के डॉक्टर राम सिंध राजपुरोहित राजस्थान पंचायती राज शिक्षक संग प्रदेश उपाध्यक्ष शेर सिंध चौहान, बीराराम देवासी, वोटपंच उदै सिंध चौहान, भाजयमू मंडल महमंत्रीवर राजपुरोहित, नवयुवक मंडल अध्यक्ष मांदिलाल राजपुरोहित, किसान वागा राम चौधरी, मुम्ताजी उदेश, घुपाजी काला राम चौधरी, एड़ोकेग भीष्म नारायन राजपुरोहित सहित मौजूद है